नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel online study with Dk में। दोस्तों आज हम आपके लिए UPTET एग्जाम जो 6 जनवरी 2019 को हुई है उसका CUT OFF जारी हो गया है और उसके CUT OFF से संबंधित सूचना आपके लिए लेकर आए हैं। तो चलिए देखते हैं इसमें CUT OFF किस वर्ग के लिए कितना रहा है। तो सबसे पहले यहाँ पर सबसे ऊपर देखते हैं, ये इसका ऑफिशियल आदेश ही है। प्रेषक चंद्रशेखर, विशेष सचिव उत्तर प्रदेश शासन, सेवा में निदेशक राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ। दिनांक देख सकते हैं और ये जो है 7 जनवरी 2019 को जारी किया गया है। और यहाँ पर इसका विषय देखिए, उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद द्वारा संचालित परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों हेतु सहायक भर्ती परीक्षा 2019 में न्यूनतम उत्तीर्णांक निर्धारित किए जाने के संबंध में, मतलब जो अभी परीक्षा हमारी हुई है उस परीक्षा में न्यूनतम उत्तीर्ण अंक कितने रहेंगे ये निर्धारित करने के संबंध में ये रहा है। चलिए आगे देखते हैं। महोदय, उपयुक्त विषय सचिव बेसिक शिक्षा परिषद के पत्र संख्या, बेसिक शिक्षा परिषद की जो संख्या है और दिनांक 5 जनवरी 2019 का संदर्भ ग्रहण करें, जिसके द्वारा सहायक भर्ती परीक्षा 2019 में न्यूनतम उत्तीर्णांक निर्धारित किए जाने का अनुरोध किया है। इस संबंध में मुझे ये कहने का आदेश हुआ है कि शासन द्वारा सम्यक विचारोपरांत सहायक भर्ती परीक्षा 2019 के आयोजन हेतु निर्गत शासनादेश संख्या दो हज़ार छप्पन ऑब्लिक अड़सठ चार दो हज़ार अठारह दिनांक एक बारह दो हज़ार अठारह के क्रम में परीक्षा परिणाम हेतु निम्नवत न्यूनतम उत्तीर्णांक निर्धारित किया जाता है और यह न्यूनतम उत्तीर्णांक मात्र सहायक भर्ती परीक्षा 2019 के लिए होगा। अब इसके अंदर आगे बात की गई है सामान्य वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए, जो जनरल कैटेगरी रहेंगी उनके लिए अभ्यर्थियों को पूर्णांक 150 में से संतानवे अंक, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 150 में से संतानवे अंक अर्थात पैंसठ प्रतिशत अंक एवं उससे अधिक अंक प्राप्त करने वाले को सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा 2019 हेतु उत्तीर्ण माना जाएगा। तो जनरल कैटेगरी जो रहेंगी उनके लिए इसमें संतानवे अंक अर्थात पैंसठ प्रतिशत और उससे अधिक अंक वालों को उत्तीर्ण माना जाएगा। इसी के साथ आगे देखते हैं अन्य समस्त आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों को 150 में से 90 अंक यहाँ पर लेना है और अर्थात 60 प्रतिशत अंक। तो अन्य कैटेगरी जो आरक्षित वर्ग के लिए हैं उनके लिए इसके अंदर 60 प्रतिशत अंक एवं अधिक अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों को सहायक भर्ती परीक्षा 2019 हेतु उत्तीर्ण माना जाएगा। और उपरोक्त क और ख के आधार पर उत्तीर्ण अभ्यर्थी जो हैं उनसत्तर हजार रिक्तियों के विरुद्ध विज्ञप्ति पदों पर आवेदन करने के अधिकारी होंगे और उपरोक्त न्यूनतम उत्तीर्णांक के आधार पर सफल होने मात्र पर ही किसी अभ्यर्थी को नियुक्ति हेतु अधिकार नहीं होगा, क्योंकि यह परीक्षा नियुक्ति के लिए केवल पात्रता मानदंडों में से एक है। इसी के साथ साथ यहाँ पर निर्धारित विज्ञप्ति पदों की संख्या जो है उनसत्तर हज़ार से अधिक अभ्यर्थी उत्तीर्ण होने की स्थिति में सफल होने वाले कुल अभ्यर्थियों में से अंतिम मेरिट के आधार पर विज्ञप्ति पदों के सापेक्ष उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा बोर्ड सेवा नियमावली के उन्नीस सौ इक्यासी के बीसवें संशोधन परिशिष्ट एक निर्धारित आरक्षण के अनुसार अहर अभ्यर्थियों का चयन किया जाएगा। मतलब इसमें मेरिट भी लगेगी और शेष अभ्यर्थी चयन प्रक्रिया से स्वतः बाहर हो जाएंगे और इस सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा 2019 के आधार पर चयन हेतु कोई अधिकार नहीं रहेगा। तो उनसत्तर हज़ार से अधिक अभ्यर्थी उत्तीर्ण होते हैं परीक्षा के अंदर तो उसमें मेरिट बनेगी, ये भी इन्होंने इसमें बताया है। और आगे बताया है न्यूनतम उत्तीर्णांक के संबंध में कोई भी पत्राचार यहाँ पर स्वीकार नहीं किया जाएगा। और नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर विशेष सचिव चंद्रशेखर की हस्ताक्षर हैं और यहाँ पर संख्या और प्रतिलिपि जिनको सूचनार्थ हेतु और आवश्यक कार्रवाई हेतु प्रेषित किया गया है। तो दोस्तों ये रहा है इसका CUT OFF जो कि पैंसठ प्रतिशत और साथ ही साथ साठ प्रतिशत रहा है। और इससे संबंधित आपको एक छोटी सी न्यूज़ क्लिप भी हम इसके अंदर दिखाएंगे जो कि आपको लास्ट में देखने को मिलेगी, जो न्यूज़ पर भी ये चीज़ बता बताई जा चुकी है। तो दोस्तों आप में से कई लोगों को थोड़ी सी निराशा भी हो सकती है यहाँ पर, क्योंकि हमें भी ये बताने की इच्छा नहीं थी कि ये आपको बताएं इन्फॉर्मेशन, परंतु सूचना देना ज़रूरी था, इसलिए आप हमारे साथ बहुत समय से जुड़े हैं, तो इसलिए हमने इसको बताना थोड़ा सा उचित भी समझा, क्योंकि जानकारी आपको मिलना भी चाहिए समय पर। तो आप निराश ना होइए यदि किसी के अंक कम हैं तो, और हौसला रखिए, और भी आपके लिए कई एग्ज़ाम जो रहेंगी आएंगे। तो दोस्तों आप चैनल पर इतने समय तक बने रहे उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. मिलते हैं जल्द ही अगले वीडियो।